स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Swati में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से आप पोषण के तत्व या भोजन के स्रोत पर tlm या मॉडल तैयार करेंगे। अगर हम बात करें इसके प्रीवियस वीडियो की, तो हमने बात की थी विटामिन की कमी से होने वाले रोगों पर चार्ट या मॉडल को लेकर के। इसको मैंने एक्सप्लेन भी किया था। इसके लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के वहाँ से इस tlm को और जो भी टॉपिक से रिलेटेड इंपॉर्टेंट चीज़ें थी उनको वहाँ से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम अपने नए टॉपिक को लेकर के बात करेंगे, जिसमें हम भोजन के स्रोत या फिर पोषण तत्व जो भी भोजन के होते हैं उन पर किस तरह से आप tlm या मॉडल तैयार करेंगे। अगर हम बात करें होम साइंस, साइंस या फिर पर्यावरण अध्ययन यानी इन्वायरमेंटल स्टडी पर आप किस तरह से एक tlm को तैयार करेंगे बच्चों को पढ़ाने के लिए, ठीक है। यहाँ पर आज के इस वीडियो में अपने टॉपिक को समझते हुए अपने tlm या मॉडल को लेकर के बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। यहाँ पर टॉपिक दिया है हमारा भोजन। आप टॉपिक भोजन के स्रोतों पर बना सकते हैं या फिर पोषक तत्व जो होते हैं भोजन के उन पर भी ये tlm या मॉडल तैयार करेंगे। यहाँ पर हम चीज़ों को समझेंगे। यहाँ पर सोचो और बताओ के माध्यम से प्रश्न किया गया है कि भूख लगने पर तुम्हें कैसा महसूस होता है। ऐसा प्रश्न आप बच्चों से पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको खाने पीने को कुछ ना मिले बहुत देर तक तो कैसा महसूस होगा। तो इस तरह से आप बताएंगे कि भूख लगने पर हम कुछ ना कुछ खाते पीते हैं। हम जो भी खाते पीते हैं उसे भोज्य पदार्थ कहते हैं। ये ये भोज्य पदार्थ कई तरीके के होते हैं, जैसे हमें कार्य करने की ताकत प्रदान करने वाले यानी ऊर्जा देते हैं। ये हमारे शरीर की वृद्धि या विकास में सहायक होते हैं, हमें रोगों से या बीमारियों से बचाने में सहायक होते हैं। तो ये सभी हमारे भोज्य पदार्थ कहलाते हैं। तरह-तरह के भोज्य पदार्थ देखने को मिलते हैं। इसमें दिया है इस प्रकार भोज्य पदार्थ हमारे शरीर का तीन रूपों में पोषण करते हैं। इन गुणों के आधार पर भोज्य पदार्थों को तीन भागों में बांटा जा सकता है। पहला क्या है, ऊर्जा देने वाले भोज्य पदार्थ। इसको हमने प्रीवियस वीडियो में भी बताया है, वहाँ से भी देख सकते हैं। तो ऊर्जा कौन-कौन से ऐसे भोज्य पदार्थ होते हैं जो ऊर्जा प्रदान करते हैं? तो वे भोज्य पदार्थ जो हमारे शरीर को काम करने की ऊर्जा देते हैं, ऊर्जा देने वाले भोज्य पदार्थ कहलाते हैं। जैसे गेहूं हो गया, चावल, चीनी, तेल आदि। ये जो होते हैं ये ऊर्जा शरीर को प्रदान करते हैं। यहाँ पर ऊर्जा देने वाले भोज्य पदार्थों के स्रोतों का वर्णन किया गया है। जैसे पहला है तेल, घी, चावल, मक्खन, गुड़, रोटी, दूध, अंडा, ठीक है। इसके अलावा भी कई सारे ऐसे भोज्य पदार्थ होते हैं जो हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। फिर उसके बाद दूसरा आ गया वृद्धि करने वाले भोज्य पदार्थ।
इसके अंतर्गत दिया है वे भोज्य पदार्थ जो हमारे शरीर की वृद्धि करने में मदद करते हैं, वृद्धि करने वाले भोज्य पदार्थ कहलाते हैं, जैसे दालें हो गई, दूध हो गया आदि। इन्हें आप विटामिन के स्रोत भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर दिया है दाल, अखरोट, मछली, मांस, दूध, अंडा, चने, जो कि हमारे शरीर को वृद्धि प्रदान करते हैं। उसके बाद आगे दिया है रोगों से बचाव करने वाले भोज्य पदार्थ। तो वे भोज्य पदार्थ जो हमारे शरीर को रोगों से बचाते हैं, रोगों से बचाव करने वाले भोज्य पदार्थ कहलाते हैं। जैसे सभी प्रकार के फल हो गए, सब्जियां हो गईं, ठीक है, ये जो होते हैं ये विटामिन के स्रोत भी कहलाते हैं, ये रोगों से बचाव करने वाले भोज्य पदार्थ कहलाएंगे। उसके बाद दिया है हमारे शरीर के उचित विकास व स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है कि हम अपने भोजन में रोटी, चावल, दाल के साथ साथ सब्जियां भी लें। इसके साथ ही हमें फल व दूध भी लेना चाहिए। ठीक है, तो ये हो गए भोज्य पदार्थों के प्रकार जो कि अलग-अलग थे। चलिए नेक्स्ट पेज पे जाएंगे और यहाँ पर हम देखेंगे कि भोजन के स्रोत कौन-कौन से हैं, किन माध्यमों से हमें भोजन जो है वो प्राप्त होता है। तो भोजन हमें दो तरीके से प्राप्त होता है, एक तो पेड़ पौधों से प्राप्त होता है, दूसरा जंतुओं से प्राप्त होता है। ये आप सभी को पता है, ठीक है। तो इनका जो आधार है वो दो प्रकार से इनको वर्गीकृत करके बताया गया है। यहाँ पर पेड़ पौधों से जैसे अनाज, गेहूं, ज्वार, धान, मक्का, ठीक है, दालें सभी प्रकार की, चना, अरहर, मूंग, मसूर, सब्जियां आलू, लौकी, टमाटर, गाजर और भी जितनी सब्जियां हैं वो हमें पौधों से ही प्राप्त होती हैं। फल हो गया, सेब, आम, जितने भी फल हो गए। तो इस तरह से कह सकते हैं कि जो पेड़ पौधों से हमें प्राप्त होता है वे सभी प्रकार के अनाज हैं, दालें हैं, फल हैं, सब्जियां हैं, ठीक है। जंतुओं से हमें अंडा प्राप्त होता है, मीट, मांस, मछली, दूध, ये चीज़ें हमें जंतुओं से प्राप्त होता है। तो इस तरह से आप आसान तरीके से बता सकते हैं कि जो भोजन के स्रोत हैं वो दो तरीके से हैं। तो यहाँ पर आगे हम और चलेंगे। यहाँ पर अगर आपको भोजन के स्रोत पर बनाना है तो इन चीज़ों को इंक्लूड करते हुए और इन चीज़ों को भी आप इंक्लूड कर सकते हैं, यानी भोजन के पोषक तत्व, क्योंकि भोजन के स्रोत जो हैं उन्हीं में भोजन के पोषक तत्व आएंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको दिया है विटामिन। विटामिन जो होता है वो हमारे शरीर को वृद्धि प्रदान करता है, यानी ग्रोथ के लिए जो हमारा स्ट्रक्चर है उसके ग्रोथ के लिए प्रोटीन बहुत ही आवश्यक है। प्रोटीन के यहाँ पर स्रोत भी दिए हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है खनिज लवण व विटामिन, ये कौन सा कार्य करते हैं? ये जो है वो रोगों से रक्षा करेंगे हमारे शरीर की, ठीक है। यहाँ पर स्रोत भी मेंशन किए गए हैं। उसके बाद भोजन के जो अन्य स्रोत हैं जैसे वसा और कार्बोहाइड्रेट, ये शरीर को शक्ति प्रदान करते हैं, यानी काम करने की जो ऊर्जा होती है, शक्ति होती है, वो कार्बोहाइड्रेट और वसा द्वारा प्राप्त होती है। तो इस तरह से आप इन चीज़ों को चार्ट वाइज बांट करके भी बच्चों को समझा सकते हैं कि हमारे शरीर की वृद्धि के लिए प्रोटीन आवश्यक है, ठीक है। रोगों से लड़ने के लिए या जीवाणुओं को ख़त्म करने के लिए हमारे शरीर की जो रोगों से रक्षा करता है वो है विटामिन और खनिज लवण, इनके स्रोत भी दिए गए हैं। साथ ही अगर वसा और कार्बोहाइड्रेट की बात की जाए तो शरीर को शक्ति प्रदान करते हैं। तो इस तरह से आप एक चार्ट भी इसका तैयार कर सकते हैं। चार्ट के माध्यम से भी इन चीज़ों को बना करके आप बच्चों को समझा सकते हैं। ये भोजन के पोषक तत्व पर आप बना सकते हैं या फिर जो भोजन के स्रोत हैं उन पर भी आप बना सकते हैं, दोनों को कंबाइंड करके भी बना सकते हैं। आगे दिया है, बच्चों का शरीर तेज़ी से बढ़ता है, वे खेलते कूदते भी हैं, इसलिए उन्हें ऊर्जा देने वाले तथा प्रोटीन युक्त भोजन की अधिक आवश्यकता होती है। उन्हें चावल, रोटी, चीनी, आलू, सब्जियों और फलों के साथ दूध, दही, पनीर, अंडा, सोयाबीन, मांस, दाल जैसे प्रोटीन वाले पदार्थ भोजन के साथ अनिवार्य रूप से दिए जाने चाहिए। मनुष्य का आहार उनकी आयु और कार्यों पर निर्भर करता है। तो इस तरह से एक फूड पिरामिड के माध्यम से बताया गया है कि सबसे कम मात्रा में क्या खाएं, ठीक है, और सबसे अधिक मात्रा में हमें क्या खाना चाहिए। सबसे कम मात्रा में खाएं क्या चीज़ें हैं, जैसे मिठाइयाँ, समोसा, कोल्ड ड्रिंक, चाय, कॉफ़ी या जो भी आपके फास्ट फूड होते हैं, क्योंकि ये शरीर को कहीं ना कहीं रोगी बनाने के साथ साथ इनमें वसा और कार्बोहाइड्रेट की मात्रा भी देखने को मिलती है। उसके बाद सेकंड पॉइंट है कम मात्रा में खाएं, यानी थोड़ा कम मात्रा में जिनको आपको खाना चाहिए वो है मक्खन, अंडा, मछली का तेल, चीनी, वनस्पति घी, क्योंकि इनमें कुछ तत्व जो हैं उनमें पोषण पोषण तो लगभग सभी में पाया जाता है कुछ ना कुछ, ठीक है, लेकिन इनका आपको कम मात्रा में प्रयोग करना है। आगे कई सारे भोज्य पदार्थ दिए हैं, जैसे अधिक मात्रा में क्या खाना चाहिए। अधिक मात्रा में सब्जियां, अनाज, फल, क्योंकि जो सब्जियां हैं, अनाज हैं, इनमें प्रोटीन और विटामिन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, जो कि हमारे शरीर की रक्षा करने के साथ-साथ हमारे शरीर में वृद्धि के लिए भी सहायक होते हैं ये तत्व। तो इनकी मात्रा अधिक होनी चाहिए हमारे भोजन के स्रोत में या पोषण के जो भी तत्व हैं। तो इस तरह से आप पिरामिड के माध्यम से भी चीज़ों को समझा करके बता सकते हैं। इसको आप पूरा देख लीजिए यहाँ पर, ठीक है, इस तरह से इसे बनाया गया है।
और ये बड़ा करके भी आप देख लीजिए। इस तरह से आप डायग्राम वगैरह बना करके भी समझा सकते हैं। आगे कुछ और पॉइंट दिए हैं। यदि हम अपनी आवश्यकता से अधिक भोजन ग्रहण करते हैं तो हमारा शरीर मोटा हो जाता है और अपच की शिकायत रहती है। वहीं दूसरी ओर गरीबी और अज्ञानता के कारण निर्धारित मात्रा से कम या असंतुलित भोजन करने से हमारे शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, जिससे शरीर कमज़ोर हो जाता है, शरीर की वृद्धि रुक जाती है और अनेक रोग हो जाते हैं। इसे कुपोषण कहते हैं। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पर आपको दो तीन टॉपिक पर चीज़ें बनाने को मिल गई हैं। आप आसानी से इन चीज़ों को तैयार कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, यहाँ पर तो बात हो गई अपने टॉपिक को लेकर के। आगे हम देखेंगे किस तरह से आप अपने tlm या मॉडल को तैयार करेंगे। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं भोजन के स्रोत या फिर पोषक तत्व या भोजन के पोषक तत्वों पर आप किस तरह से एक tlm या मॉडल को तैयार करेंगे। यहाँ पर फर्स्ट आपका दिया है प्रोटीन के स्रोत। जिन चीज़ों से प्रोटीन हमें प्राप्त होता है, जैसे चना हो गया, मूंग दाल, राजमा, सोयाबीन, मटर। सबसे ज़्यादा अगर प्रोटीन की बात की जाए तो सोयाबीन और दालों में, राजमा में, इन सभी में प्रोटीन सबसे ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलता है। इन्हें आप शरीर की वृद्धि हेतु भी पोषक तत्वों में शामिल करेंगे, क्योंकि प्रोटीन के जो स्रोत होते हैं वे शरीर को वृद्धि प्रदान करते हैं। तो इस तरह से ये हेडिंग भी आप इंक्लूड कर सकते हैं। सेकेंड यहाँ पर विटामिन के स्रोत, विटामिन संतरा, अमरूद, मिर्च, टमाटर, नींबू, आंवला, इस तरह से कई सारे फलों में या सब्जियों में विटामिन देखने को मिलता है। वे विटामिन के स्रोत हैं जो शरीर को रोगों से रक्षा प्रदान करने में सहायक होते हैं। उसके बाद भोजन के स्रोत, ये मैंने आपको समझा दिया है किस तरह से पेड़ पौधों से हमें भोजन प्राप्त होता है और जंतुओं से प्राप्त होता है। दोनों को अलग-अलग रूपों में वर्गीकृत किया गया है। उसके बाद इस चार्ट के माध्यम से आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि किस तरह से किन स्रोतों से हमें प्रोटीन प्राप्त होता है और प्रोटीन किस तरह से शरीर की वृद्धि और विकास हेतु आवश्यक है। रोगों की रक्षा के लिए विटामिन और खनिज लवण आवश्यक हैं। साथ ही वसा जो है वो ऊर्जा प्रदान करता है और शक्ति हमें कार्बोहाइड्रेट प्रदान करता है। तो इस तरह से आप इस डायग्राम को देख पा रहे हैं, यहाँ से भी चीज़ें आप समझ पा रहे होंगे। उसके बाद यहाँ पर वसा के स्रोत दिए हैं, मांस, मछली, ठीक है, अंडे, ये हैं वसा के स्रोत जो कि ऊर्जा प्रदान करने हेतु आवश्यक है हमारे शरीर के लिए।
लास्ट में है कार्बोहाइड्रेट के स्रोत। शकरकंद, आलू, गन्ना, पपीता, तरबूज, आम, गेहूं, चावल, बाजरा, मक्का, इन सभी में कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है, जो कि हमारे शरीर को काम करने की हमें शक्ति प्रदान करते हैं। तो इस तरह से आप अपने टीएलएम को तैयार करेंगे। बात की जाए पोषक तत्व भोजन के या फिर भोजन के स्रोत पर, आप दोनों के लिए ही इस टीएलएम को तैयार कर सकते हैं। ठीक है, चलिए यहाँ पर हमने अपने कॉपी टीएलएम को लेकर के बात कर ली है। एक नज़र हम अपने ओरिजिनल टीएलएम को भी देख लेते हैं।
तो ये रहा भोजन के स्रोत या फिर भोजन के जो पोषक तत्व हैं उन पर आप किस तरह से चार्ट के माध्यम से आप टीएलएम या फिर मॉडल के तरीके से भी आप इसे तैयार कर सकते हैं। इसको व्हाइट वाले गत्ते पे लगा करके आप पॉलीथीन वगैरह लगा करके इसे मॉडल का रूप दे सकते हैं और इसे आप बना सकते हैं अपने टीएलएम को science subject, home science या फिर evs यानी पर्यावरण अध्ययन के लिए, क्योंकि इन तीनों में आपका ये टॉपिक दिया हुआ है। ठीक है, बाकी चीज़ों को मैंने समझा दिया है कि किस तरह से आप इन चीज़ों को लिखेंगे या तैयार करेंगे। इन चीज़ों को देख लीजिए, आप तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, अगर कोई दिक्कत है तो आप कमेंट द्वारा पूछ सकते हैं, आपके कमेंट का रिप्लाई किया जाएगा। तो उम्मीद है आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल study with swati को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करे। साथ ही वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप मुझे Telegram Channel पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, मुझे मेरे नाम से Study With Swati के नाम से, जहां पर आपको सभी वीडियो का लिंक प्रोवाइड करा दिया जाता है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अपने एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you friends, keep watching and share to others.